पुलिस को लालू प्रिसाद यादफ की तालाश है जहां हत्यार खरीद मामले में 25 साल से उन्हें भगोड़ा बताया जा रहा है अब कोट ने बड़ा अक्शन लेते हुए लालू प्रिसाद यादफ के खिलाफ वारेंट जारी कर दिया है जिसके बाद उनकी मुसीबते बढ़ने वाली है दरसल मद्य प्रदेश पुलिस को लालू प्रिसाद यादफ की तालाश है हत्यार खरीद केस में 25 साल से फरार लालू यादफ के खिलाफ गिरफतारी वारेंच भी निकल चुका है हलाकि ये साफ नहीं है कि आरोपी बिहार के पूर्व मुक्ष मंत्री लालू प्रिसाद यादफ ही है या नहीं लेकिन केस MPML कोट में आने की वज़े से माना जा रहा है कि ये केस आरजेडी अद्यक्ष के खिलाफ ही है वहीं इस केस में कान्या आरोपी के वकील का दावा है कि मिलते जुलते नाम की वज़े से ये गड़बड हुई है और केस MPML कोट में चलाया जा रहा है मामला उस दोर का है जब लालू प्रिसाद यादफ बिहार के मुक्ष मंत्री थे गौलियर में हतियार विक्रेता प्रवेश शतुरवेदी ने 1997 में शहर के इंदरगंच थाने में शिकायत दर्च कराई थी इसके मुताबिक उत्तर प्रदेश के महोबा निवासी हत्यार विक्रेता राजकुमार शर्मा ने गौलियर की तीन फर्म से फर्जी वारा करके हत्यार और कार्टूस खरीदे फिर उन्हें बिहार में बेच दिया जिन लोगों को हाथियार बेचे गए थे उनमें से एक वेक्ती का नाम लालू प्रिसाद यादव था हाला कि जिस लालू यादव के खिलाव केस दर्ज किया गया है उसके पिता का नाम कुंदरिका सिंग यादव है जबकि पूर्व मुक्षे मंतरी लालु पिसाद यादफ की पिता का नाम कुंदन राय है पुलिस ने उनीज सो अंचानवे में चालान पेश किया था जिसमें पिता का नाम कुंदरिका सिंग लिखा है इस मामले में दो दर्जन आरोपी बनाए गए थे इनमें छे के खिलाफ सुनवाई न्याले में चल रही है दो आरोपितों की मौत हो चुकी है जबकि अभी तक 14 लोग फरार है लालु यादफ को भी उनीज सो अंचानवे में कोट ने फरार घोशत किया था जिन लोगों को आरोपी बनाए गया उनमें सुशील शुकला, कमलकांत, विश्नु, रविकांत, अनील कुमार, सुनील कुमार, ब्रिज मोहन, सुरेंदर सिंग, लालु पिसाद यादव, शशिकांत, मुरारी लाल शर्मा, जेपी यादव, मूसा मिया मोहन, सोनी, उपेंद कुमार, रंजीत कुमार, कनहिया लाल, कृष्नानंद, श्रवन शर्मा, जनारदन शर्मा, बादल और सुजीत नामक व्यक्ती शामल है बताते चले कि शास्किय अधिवक्ता अभी भी ये मानने को तयार नहीं है, कि ये मामला पूर्व मुक्ष मंत्री लालो यादव से जुड़ा हुआ नहीं है वही कानपु निवासी एक आरोपी विश्नु कनोडिया के अधिवक्ता अभी शेक शर्मा ने दावा किया है कि पूर्वा सियम लालो यादव का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है पूलिस ने जो आरोप पत्रदायर किया है उसमें लालो प्रसाद यादव लिखा है और पता में सिर्फ बिहार लिखा है बिहार में सिर्फ एक लालो प्रसाद यादव नहीं सभी लालो का पता जानते हैं लालो पिसाद यादफ का चालान फरारी में पेश किया गया है जब पुलिस को वो मिले ही नहीं यदि ये लालो बिहार के पुर्वसीयम होते तो क्या पुलिस को मिलते नहीं 350 बोर की 16 राइफल, 12 बोर की डबल बैरल की 20 राइफल एनपी बोर राइफल के 20,000 से ज़ादा कार्टूस, 12 बोर बंदू के 7,500 कार्टूस, 32 बोर रिवॉल्वर के 1500 कार्टूस, 25 पोर पिस्टिल के 200 कार्टूस की खरीद की गई थी दरसल ये पूरा मामला 1997 का है, जब लालू पिसाद यादफ बिहार के मुक्षे मंत्री पद उपर काबस थे तबी ये हत्यार खरीद का मामला गौलियर और उत्तर प्रदेश के बीच हुआ था जिसे खरीद बिकरी कर फड़जिवारे तरीके से बिहार में बेश दिया गया था कई नाम नामजद हुए थे जिनमें कई व्यक्ती फरार है तो कई के उपर केस चल रहा है अब ऐसामें जहां बग वारेंट जारी हुआ है वही लालुकरसाद यदव का नाम सामने आया है हाला कि ये सपश्ट नहीं है कि ये बिहार के पूर्व मुक्षबंतरी है या पिर कोई और लालो पिसाद यादव इस बात की जाच परताल करने की कोशिश की जा रही है छानबीन करने की कोशिश की जा रही है हाला कि एक आरोपी के अधिवक्ता ने साफ कहा है कि वो बिहार के पूर्व मुक्षे मंत्री लालो पिसाद यादव नहीं है जिनकी तालाश हो रही है उनका इस केस से कोई लेना देना नहीं है तुला के लिए सब्जेट में अदना ही नमस्कार